हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo Y zero two Android mobile phone में आप जो है select to speak setting को आप इनेबल कैसे कर सकते हैं, यानी कि ऑन कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये select to speak setting जो है इनेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज आपको ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज को ओपन कर लीजिए अपने फ़ोन में। सेटिंग पेज में आपको ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा ये शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी, इसे आपको सिलेक्ट करना है। अब आपको जो है ना अगले पेज में सबसे नीचे ये ऑप्शन मिलेगा एक्सेसिबिलिटी का, इसे आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। एक्सेसिबिलिटी के इस पेज में आपको ऑप्शन मिलेगा select to speak, इसे सिलेक्ट करना है। अब ये select to speak के इस पेज में आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलेगा select to speak shortcut off, ठीक है। इस इसके नेम के ऊपर ही आपको टैप करना है, ठीक है। तो आपका एक छोटा सा पेज ओपन होगा select to speak का। इस पेज को आपको ऊपर की साइड में स्क्रॉल करना है, ठीक है। तो आपको नीचे अलाउ का ऑप्शन टैप करना है। इसके बाद एक न्यू पेज ओपन होगा। इस पेज में आपको ना दो ऑप्शन आपको दिखाई देते हैं, ठीक है। तो इन दोनों में से आपको कोई एक ऑप्शन आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो मैं ऊपर वाले को सिलेक्ट कर लेता हूँ, इस बॉक्स पे राइट टिक लगाना है, ठीक है। तो इसके बाद आपको नीचे की साइड ये सेव का बटन आपको इसे सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो आपका एक ये फ्लोटिंग बटन आपका एक शो हो जाता है आपके मोबाइल फ़ोन पे, ठीक है। और ये select to speak setting आपकी इनेबल हो जाती है इस तरीके से, ठीक है। अभी सेटिंग जो ना इनेबल होने के बाद आपको इसे यूज़ कैसे करना है ये मैं आपको बता देता हूँ। पहला तो ये कि आप इस सेटिंग को आप किसी भी पेज पे, किसी भी एप्लीकेशन में, सब जगह यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। कैसे यूज़ करना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो ये जो फ्लोटिंग बटन है ना, इस फ्लोटिंग बटन को आपको सिलेक्ट करना है, तो एक रेड कलर का एक बटन नीचे की साइड में शो हो जाएगा, ठीक है। अब आपको करना है क्या है, अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे उंगली को रखना है, उंगली को रखना है और इस तरीके से खींचना है, ठीक है। एक एक ग्रीन लाइन बन जाएगी आपके चारों ओर। इस ग्रीन लाइन के अंदर आप जितना एरिया कवर करेंगे ना, उतना एरिया आपको मोबाइल फ़ोन आपका पढ़ के सुनाएगा, ठीक है। और ध्यान रखिए आपके मोबाइल फ़ोन की वॉल्यूम फुल होनी चाहिए, ठीक है। तो इतना एरिया मैं यहाँ पे कवर कर लेता हूँ। अब मैं इसे छोड़ देता हूँ, ठीक है। तो ये बोलेगा, देख,
Select to speak shortcut. Accessibility button.
ठीक है। इस तरीके से इतना एरिया आपको पढ़ के सुनाएगा। आप जो है ना ये नीचे की साइड आप कुछ भी यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं, मतलब एरिया कवर कर सकते हैं, ठीक है, किसी भी पेज में, किसी भी एप्लीकेशन में। तो ये सेटिंग जो है ना इस तरीके से काम करती है, आपका वो चीज़ ना पढ़ के सुनाता है आपका मोबाइल फ़ोन, ठीक है।